हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जितने भी छात्र बोर्ड परीक्षा 2024 देने वाले हैं उन सभी छात्रों के लिए एक प्रकार की ज़रूरी सूचना है। चाहे आप क्लास 10 के छात्र हों, चाहे क्लास 12 के छात्र हों, इस सूचना के बारे में आपको पहले से जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फ्रेंड्स, बोर्ड के एग्ज़ाम में बहुत सारे छात्र तो ऐसे होते हैं जो जिनकी पढ़ाई बहुत अच्छे से हो चुकी होती है, लेकिन छोटी-छोटी वो गलतियां करके चले आते हैं जिससे उनका नंबर भी कट जाता है। कभी-कभी तो छात्रों के साथ बहुत बड़ा धोखा हो जाता है और वे फेल भी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने पढ़ाई तो अच्छे से की है, लेकिन कुछ आप बोर्ड के एग्ज़ाम में छोटी-छोटी गलतियां करते हैं जिससे आपका नंबर और आप फेल भी होने के कगार पे आ जाते हैं। तो आप इन गलतियों के बारे में पहले से जानते रहें कि बोर्ड की परीक्षा में छात्र कौन सी गलती करते हैं जिससे वो फेल होते हैं। आप सभी को इन्हीं के बारे में बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, आप पढ़ाई के साथ-साथ छोटी-छोटी जो बोर्ड के एग्ज़ाम में गलतियां होती हैं उसके बारे में आप ज़रूर जानिए, ठीक है, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में उन गलतियों को न दोहराएं। तो फ्रेंड्स देखिए, परीक्षा केंद्र पर जाने से पहले सभी छात्र इस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लें जिससे आप वो गलती करने से बचें। फ्रेंड्स, पहले नंबर पे देखिए आपका आता है परीक्षा केंद्र, ठीक है। परीक्षा केंद्र पे आप क्या करें कि समय से पहले पहुंचने का प्रयास करें। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि आपका पेपर जो है 8:30 से प्रारंभ हो जाएगा, तो आप परीक्षा केंद्र पर एक घंटा पहले पहुंचने का प्रयास कीजिए, एक घंटे पहले पहुंचने का प्रयास कीजिए। फ्रेंड्स, आप कोशिश कीजिए कि आप परीक्षा केंद्र पर 7:30 तक उपस्थित हो जाएं, ठीक है। ये आपको छोट आपके लिए लग रहा है कि बहुत छोटी सी बात है, लेकिन मैक्सिमम छात्रों के साथ ये होता है कि वो परीक्षा केंद्र पर लेट पहुंचते हैं, जिससे उनको प्रवेश, अ, कक्षा में नहीं मिल पाता है, जिससे वो परीक्षा से वो वंचित हो जाते हैं, ठीक है। तो ये गलती तो आपको एकदम नहीं करना है फ्रेंड्स। आपको सभी गलतियां बताने वाले हैं, बस आप वीडियो को लास्ट तक बस देख लीजिए, ठीक है। अब देखिए अगला क्या है कि आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में अपना प्रवेश पत्र ले जाना अनिवार्य है। आप बिना प्रवेश पत्र के एग्ज़ाम नहीं दे सकते हैं। साथ में आपके साथ आधार कार्ड होना चाहिए, बिना आधार कार्ड के भी आप परीक्षा नहीं दे पाएंगे। तो आपको क्या करना है कि अपने पास प्रवेश पत्र रखिए और साथ में आधार कार्ड को भी ले लीजिए और अपने साथ में पेन और स्केल भी लेके जाइए कि दूसरे से दूसरे छात्रों से आपको कक्षा में मांगने की आवश्यकता ना पड़े। तो आप पेन ले लीजिए, आधार कार्ड ले लीजिए, प्रवेश पत्र ले लीजिए, ठीक है। इसके साथ में देखिए आपको क्या करना है कि आपको बोर्ड परीक्षा देने जा रहे हैं तो उस समय आपको जूता या घड़ी नहीं पहन के जाना है। आप जूता पहन के जाते हैं तो आपको बहुत बड़ी समस्या होगी। आपको सेंटर पे परीक्षा कक्ष से बाहर ही आपको जूता सब उतारना पड़ेगा और घड़ी पहने रहेंगे तो घड़ी भी आपको उतारना पड़ेगा। तो यूपी बोर्ड के द्वारा ये सूचना जारी किया गया है कि आपको न जूता पहन के जाना है, न घड़ी पहन के जाना है। तो आप क्या कर सकते हैं कि चप्पल पहन के जा सकते हैं, ठीक है। तो आप बोर्ड के एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आप चप्पल पहन के ही जाइए, जूता और घड़ी का प्रयोग मत करें, ठीक है। इसके साथ में देखिए आपको क्या करना है कि आप कभी भी भूल के मोबाइल, ब्लूटूथ, एयरफोन नहीं लेके जाना है और साथ में किसी प्रकार का चीट बना के मत ले जाइए ले जाइएगा। यदि चीट आप बना के ले जाते हैं और पकड़े जाते हैं तो पूरे वर्ष का आपको मेहनत बेकार हो जाएगा और साथ में आपको जेल भी भेज दिया जाएगा, ठीक है। तो ये जो छोटी छोटी बातें हैं ये आपके लिए बहुत जानना ज़रूरी है। ये बहुत से छात्र ऐसी गलतियां करते हैं जिससे उनको जेल भी जाना पड़ता है, ठीक है। हर साल छात्रों के साथ ऐसा देखा जाता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, जो आप बोर्ड के एग्ज़ाम में मैक्सिमम गलती करते हैं, ठीक है, जिससे छात्र क्या हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है, तो फेल होने से बचने के लिए ज़रूर देखें, यानी इस वीडियो को आप ज़रूर देखें। अब देखिए इसमें क्या है आपका कि पहले नंबर पे आपका आता है अनुक्रमांक, ठीक है। आपको अनुक्रमांक जो है तो अंकों में लिखना रहेगा। पहले आपको अंक अनुक्रमांक को लिखते समय ध्यान से एकदम भरिएगा। यदि अनुक्रमांक आपका गलती हो गया तो आपका कॉपी चेक नहीं होगा, ठीक है, और आपका नंबर नहीं मिलेगा। तो अनुक्रमांक आप ध्यान से देख के ही अनुक्रमांक को भरिएगा, ठीक है। इसके बाद अनुक्रमांक को पहले तो अंक में भरिएगा, उसके नीचे शब्दों में लिखना रहता है, ठीक है। जैसे अनुक्रमांक, जैसे मान लीजिए किसी छात्र का अनुक्रमांक इस प्रकार से है, ठीक है, ये मान लीजिए अनुक्रमांक है तो पहले तो अंक में लिखेंगे तो इस तरह लिखेंगे, फिर नीचे शब्दों में लिखना रहेगा। शब्दों में लिखने का मतलब इसे लिखिएगा हिंदी में पाँच छः सात, कामा देते रहिएगा दो चार दो। इस प्रकार से क्या करना रहता है आपको शब्दों में पहले तो ऊपर अंक में लिखेंगे कॉपी पे, फिर इसके बाद आपको शब्दों में उसके नीचे लिखना पड़ता है। इस प्रकार से लिखिएगा। इसमें लिखते समय आप किसी प्रकार का एक भी गलती आपका होता है तो आप पूरा साल बेकार चला जाएगा और फेल हो जाएंगे। तो जितने भी पॉइंट बता रहे हैं इसको आप ज़रूर से एक बार ध्यान से देखिए, ठीक है। अब देखिए अगला क्या है, विषय। अब विषय को भी ध्यान से भरिएगा। कभी कभी छात्र क्या करते हैं कि हिंदी का पेपर है और वो ध्यान न दे के जल्दी जल्दी भरने के चक्कर में गणित भर के चले आएंगे, कोई अन्य विषय भर के चले आते हैं। यदि आप अन्य विषय भी भरते हैं तभी भी आप क्या होगा, फेल हो जाएंगे। इसलिए कि आपका हिंदी का पेपर है तो आप गणित भर के चले आए या दूसरा कोई सब्जेक्ट भर के चले आए तो आप भी क्या हो जाएंगे, फेल हो जाएंगे। तो आप जो विषय होगा तो विषय के सामने ध्यान से देखिएगा। जैसे आप सभी का पेपर जो 22 फरवरी को है, क्या है, तो हिंदी है, तो यहाँ पे विषय के सामने हिंदी लिखिएगा। क्या लिखना है आपको, हिंदी लिखना है। तो विषय में आप हिंदी लिखिएगा, ठीक है। अब इसके बाद देखिए क्या करना है, प्रश्न पत्र का कोड लिखना है, ठीक है। देखिए आपको बताते हैं प्रश्न पत्र का कोड क्या होता है। तो देखिए यहाँ पे देखिए ये आपका 2023 का पेपर है, यहाँ पे दिया है ना 801 डी ए, तो यही आपका क्या है, कोड होता है। तो यही कोड आपको लिखना पड़ता है, ठीक है। तो इसको ध्यान से आप लिखिएगा कि 801 डी ए कोड है, तो कोड जहाँ पे लिखा रहेगा वहाँ पे कोड लिखना मत भूलिएगा। आप यदि कोड लिखना भूल गए, ठीक है, जैसे मान लीजिए कि आपका डी ए कोड है और डी ए के जगह पे आप डी डी भर के चले आ गए, ठीक है, तो जब डी डी भर के चले आ जाएंगे तो आपको वो क्या हो जाएगा, पूरा प्रश्न गलती हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि डी ए है तो डी ए सेट ध्यान से भरिएगा, ये गलती आप मत कीजिएगा। आपको लग रहा होगा कि छोटी सी गलती है, लेकिन यही बहुत बड़ी गलती हो जाती है। जितने भी पॉइंट बता रहे हैं आपको लग रहा है कि छोटी छोटी गलतियां हैं, इसके बारे में क्या देखें, लेकिन यही सब आपके लिए बहुत बड़ी गलती बन के सामने उभरती है। और आप जब एग्ज़ाम में सोचते हैं कि बहुत अच्छा पेपर दे के आए, आपका 99 परसेंटेज आएगा, तो आपको क्या होता है कि कभी कभी 60 परसेंटेज आ जाता है। क्यों आता है कि यही छोटी छोटी गलतियाँ आप बोर्ड के एग्ज़ाम में करके चले आते हैं, जिससे आपके नंबर भी कट जाते हैं। और कभी कभी तो छात्र ऐसे भी होते हैं कि पेपर अच्छा किए रहते हैं लेकिन वो फेल भी हो जाते हैं, ठीक है। इसलिए कि आप अनुक्रमांक गलत भर देंगे तो आपका नंबर नहीं चढ़ेगा, और नंबर नहीं चढ़ेगा तो आप फेल माने जाएंगे, ठीक है। तो ये गलतियाँ आप मत कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपको प्रश्न कोड आपको बताएं कि प्रश्न पत्र पर जो कोड होता है, तो अभी आपको दिखाए थे कि प्रश्न पत्र पर जो कोड 801 और कोष्ठ में इस तरह इंग्लिश में बगल में लिखा होगा ना दाएं साइड डी है, तो यही प्रश्न पत्र कोड होता है, इसे ही ध्यान से भरना होता है, तो इसे ध्यान से भरिएगा, ठीक है। गलती एक भी आपकी गलती होती है तो आप बहुत बड़ा सामना करना पड़ेगा, ठीक है। आप देखिए परीक्षा का दिन, परीक्षा का दिन आपको ध्यान से भरना है। जैसे आपको 22 फरवरी को पेपर है ना, क्या है, 22 फरवरी को पेपर है। देखिए जैसे कल आप लोगों का पेपर है 22 फरवरी को, तो आप परीक्षा का दिन कल कौन सा दिन है, बृहस्पतिवार, तो यहाँ पे बृहस्पतिवार भरिएगा, बृहस्पति बृहस्पतिवार भरिएगा, ठीक है। तो ये परीक्षा का दिन भी सही से भरिएगा। देखिए परीक्षा की तिथि, तो देखिए परीक्षा का तिथि मतलब जिस दिन कौन सा आपका विषय है उस उस दिन का आप डेट जरूर डालिएगा। जैसे परीक्षा की तिथि, परीक्षा की तिथि जैसे कल है तो देखिए आप लिखिएगा बाईस जीरो दो दो हज़ार चौबीस। इसका मतलब हुआ कि बाईस तारीख फरवरी दूसरा महीना दो हज़ार चौबीस, ठीक है। इस प्रकार से आप परीक्षा का तिथि डालना मत भूलिएगा। और यहाँ पे लिखा है पाली। पाली का मतलब होता है कि कौन से सुबह में आपका पेपर है कि शाम को पेपर है। तो देखिए जितने भी क्लास दस के छात्र हैं वो तो पाली में प्रथम पाली लिखेंगे। क्या लिखेंगे? प्रथम पाली लिखेंगे। और जो क्लास बारह में छात्र होंगे वो क्या लिखेंगे? द्वितीय पाली लिखेंगे। क्या लिखेंगे? द्वितीय पाली लिखिएगा, ठीक है। देखो क्लास दस के जितने भी छात्र हैं प्रथम पाली लिखिएगा, जहाँ पे पाली लिखा होगा वहाँ पे प्रथम पाली लिखना है और क्या लिखना है? द्वितीय पाली क्लास बारह के छात्र लिखेंगे, ठीक है। तो इन सभी बातों को आप जरूर ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए परीक्षा केंद्र का नाम, ठीक है, आपको जो केंद्र का नाम यानी परीक्षा केंद्र का नाम आपको लिखना है। तो आप देखिए केंद्र का नाम क्या लिखेंगे, तो जहाँ पे आपका सेंटर गया होगा वहाँ के स्कूल का आपको नाम लिखना रहता है। तो आपके जो परीक्षा केंद्र का नाम होता है वो आपका दिया रहता है प्रवेश पत्र पे, ठीक है। जो प्रवेश पत्र पर दिया रहेगा एकदम सेम टू सेम देख के प्रवेश पत्र को एकदम भर दीजिएगा, इसको गलती मत कीजिएगा, ठीक है। तो एक पॉइंट भी इसमें से कोई गलती मत कीजिएगा फ्रेंड्स। आपको ये चीज़ बार बार बोल रहे हैं कि एक भी इसमें से पॉइंट यदि आपका बोर्ड के एग्जाम में गलती होता है तो आप फेल हो जाएंगे। इस चीज़ को जितने भी पॉइंट बता रहे हैं आप ध्यान से ज़रूर देखिए, एक भी पॉइंट आप गलती मत कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए दिनांक, अब दिनांक में क्या भरेंगे, दिनांक में भी आपको बताया, चाहे परीक्षा की तिथि पूछे चाहे दिनांक पूछे, आपको भरना है बाईस जीरो दो दो हज़ार चौबीस। तो देखिए आपका हिंदी को बाईस का है तो बाईस भरिएगा, फिर इसके बाद विज्ञान, गणित, इस तरह जिस दिन रहेगा उस दिन का तारीख आप जरूर डाल दीजिएगा, ठीक है। इन पॉइंटों का आप जरूर ध्यान दीजिए, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला पॉइंट आता है, सबसे सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है, ओ एम आर सीट भरने में बहुत से छात्र बहुत बड़ी गलती कर देते हैं और वो फेल हो जाते हैं। तो आप इससे कैसे बचें? आपको बचने के लिए क्या करना है कि देखिए ओ एम आर सीट पे जो आपको अनुक्रमांक लिखना होगा, ध्यान से देख के अनुक्रमांक को भरिएगा ओ एम आर सीट पे, ठीक है। और उस पर कौन सा विषय है, विषय को देख के ध्यान से आप कोड को ध्यान देखिए, कोड कोड हुआ, विषय हुआ, ठीक है, अनुक्रमांक हुआ, अनुक्रमांक हुआ, इनको ध्यान से देख के ही आप भरिएगा ओ एम आर सीट पे। ओ एम आर सीट भरते समय भी गलती होगा तो आप क्या क्या होगा कि बीस नंबर पूरा कट जाएगा। और बीस नंबर कटने का मतलब कि आप कहाँ पे चले आएंगे, यहाँ पे चले आएंगे, ठीक है, फेल हो जाएंगे, ठीक है। तो ओ एम आर सीट भरते समय भी ध्यान देना है आपको। अब देखिए एक बार ओ एम आर सीट भर देंगे तो ओ एम आर सीट भरने के बाद उस पर किसी प्रकार का इरेजर का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, उस पर वाइटनर आप जो होता है वाइटनर का प्रयोग नहीं कर सकते, ना कि उस पर मिटाएंगे या कुछ कुछ नहीं कर सकते। एक बार ओ एम आर सीट भर लिए तो उस पर किसी प्रकार का संशोधन करना मना है। इसीलिए ओ एम आर सीट को भरते समय भी आपको बहुत ज़्यादा सतर्कता से भरना है।
इसके साथ में आपको ओएमआर सीट पे किसी प्रकार का काट पीट कुछ भी नहीं करना है। यदि किसी प्रकार का उस पर आप काट पीट करते हैं या नाखून से लगा के, कितने छात्र ऐसे लगा के मिटाने लगते हैं, तो आपको ऐसे लगा के नाखून से मिटाना भी नहीं है। आप एक बार सिर्फ भर दिए तो वही आपका सही माना जाएगा। उसमें आप किसी प्रकार का इरेजर हुआ, वाइटनर हुआ, काट पीट करते हैं तो आपका पूरा साल भर का मेहनत क्या होता है, बेकार चला जाता है। तो जितने भी पॉइंट बताए हैं फ्रेंड्स, ये आपको छोटी छोटी बात लग रही होगी, लग रहा होगा क्या सर बता रहे हैं, छोटा छोटा पॉइंट क्या बता रहे हैं, कोई गलती करता है, ऐसा होता है फ्रेंड्स। कई छात्र इसी के चलते 2023 के पेपर में फेल हो चुके हैं। ठीक है, मेरे जानकारी कई ऐसे छात्र हैं जो ये छोटी छोटी गलतियां कर चुके थे और वो फेल हो गए। तो हमने सोचा कि आप सभी को ये बता दें कि जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में ये सभी गलतियां ना करें और इन सभी गलतियों से आप बचें, जिससे आप फेल ना हो। ठीक है, तो फ्रेंड्स जितने भी पॉइंट बताएं इसको एक बार देख के ध्यान से बोर्ड के एग्ज़ाम में ज़रूर भरिएगा और जितने भी पॉइंट आपको बताएं उन सभी पॉइंटों को ज़रूर ध्यान दीजिएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।